बढ़ती उम्र के साथ साथ अगर चेहरे का रंग काला पड़ गया, चेहरे की स्किन ढीली होने लगी है, झुर्रियाँ चेहरे पे आ गई हैं, काले दाग धब्बे बनने लगे हैं, जहाँ मन कर रहा है, जैसे इधर इधर एरिया पे आपको फेस पे स्पॉट बनते जा रहे हैं काले काले, या झाइयाँ होती जा रही है, स्किन लूज सी झुर्रियों वाली हो गई है। तो आज का वीडियो आपके बहुत काम आने वाला है, क्योंकि आज मैं आपको बहुत आसान एक ऐसा घरेलू तरीका बताऊंगी जिसको आप अपने चेहरे पे लगाएंगे, आपके चेहरे में कसाव आएगा, चेहरे पे चमक आएगी, स्किन ग्लोइंग बनेगी, चेहरा निखरेगा, चेहरे के काले दाग धब्बे खत्म होंगे और आपका चेहरा बिल्कुल एक जैसा एक सार होके मेरी तरह से, और आपका फेस बहुत सुंदर लगेगा। क्या होता है एक सार चेहरा मतलब फेस जैसे जो कलर चाहे थोड़ा सा डस्की हो, लेकिन थोड़ा काला हो, चाहे काला नहीं मतलब हल्का सांवला चाहे कलर हो, लेकिन फेस सारा एक जैसा होना चाहिए। चेहरे पे ये नहीं है इधर से चेहरे का रंग थोड़ा साफ है, यहाँ से काला पड़ गया, यहाँ से काला, यहाँ से साफ, ऐसा नहीं, या फिर दाग इधर दाग पड़ रहा है इधर साफ है, ऐसे चेहरा बहुत खराब लगता है। तो पूरा एक जैसा फ्रेम, एक जैसा चेहरा आपका होना चाहिए। इवन गर्दन चेहरे का रंग एक जैसा होना चाहिए और ग्लो चेहरे पे होना चाहिए, रूखा रूखा सा ना लगे कम से कम, क्योंकि फेस ग्लो करेगा तो आप बहुत सुंदर लगेंगे। ठीक है, तो आज मैं आपको एक ऐसा रात को लगाने वाला ऐसा एक नुस्खा बताऊंगी, आप उसको दिन में भी लगा सकते हैं। आपको घर पे रहना, आपको बाहर नहीं जाना है तो दिन में भी यूज़ कर लेना, तो जिससे आपका फेस बहुत ही खूबसूरत होने वाला है। और आजकल मेरे पास ये कमेंट बहुत ज़्यादा आ रहा है कि दीदी मौसम चेंज हो रहा है, विंटर्स हो गई है, बच्चों की स्किन भी ड्राई हो जाती है, तो जो हम अपने खुद पे अप्लाई कर रहे हैं यही सेम चीज़ क्या हम बच्चे पे भी अप्लाई कर सकते हैं? तो मैं आपको कहूँगी जी नहीं, बच्चों पे वही अप्लाई करें जो बच्चों के लिए बना हो, डर्मेटोलॉजिकली टेस्टेड हो, जिसमें केमिकल स्पेशली ना हो, जिसके जो इंग्रेडिएंट है जिनसे वो मिलके बना है वो कम से कम केमिकल फ्री हो, नेचुरल इंग्रेडिएंट के साथ बनाओ। तो मैं आपको बच्चों के लिए सजेस्ट करना चाहूँगी mamaearth का ये coco soft body lotion for babies with coconut milk and turmeric. Coconut milk आपकी स्किन को, बेबी की स्किन को स्मूथ बनाता है और टर्मेरिक जो है वो स्किन को हेल्दी रखता है। 24 आवर मॉइस्चराइजेशन, बेबी की स्किन को 24 आवर के लिए मॉइस्चराइज रखता है। आप एक बार अप्लाई करते हैं तो certified toxin free, dermatologically tested है, पीएच बैलेंस मेंटेन रखता है, मेड सेफ, 0 प्लस ईयर से आपका बच्चा आज ही पैदा हुआ है, आप यूज़ कर सकते हैं। और मेरा बेटा 5 साल का है, मैं उसको यही अप्लाई करती हूँ और मैंने इसका बॉडी वॉश भी आपको दिखाया हुआ है, मेरे बाथरूम में रखा है, उसी से बच्चे को नहलाती हूँ। कोई प्रॉब्लम आज तक कोई दिक्कत नहीं हुई है, बहुत ईजिली हंसी खुशी उसे नहा लेता है, नहा के ये वाला बॉडी लोशन लगा के बड़ा मस्त खुश रहता है कई सालों से। ठीक है, तो 400 एम एल में ये जो है वो पैक आ जाता है और सारे इंग्रेडिएंट बिल्कुल नेचुरल है, कोई केमिकल नहीं है। और mamaearth की ना सबसे अच्छी बात, इंडियन ब्रांड है और mamaearth ब्रांड, mamaearth ना प्लास्टिक पॉजिटिव ब्रांड है, जितना प्लास्टिक ये यूज़ करते हैं उससे कहीं ज़्यादा रिसाइकिल करते हैं। सबसे अच्छी बात मुझे ये भी लगती है। And Mamaearth has launched their official app, users get early access to sales and get extra discount. Every time you buy from them they will link your order on the website to a tree that they plant. और mamaearth का ये प्रोडक्ट आपको mamaearth, Amazon, Nykaa, Purplle, Flipkart पे मिल जाएगा।
और आपको जो नई चीज़ आपको ये बताऊँगी, आपको जो आपकी नियर स्टोर है उन पे भी अब आपको mamaearth के प्रोडक्ट जो है अवेलेबल होंगे। और अगर आपको अपने नियर कोई mamaearth का स्टोर मिलता है, वहाँ से आप कुछ mamaearth का लेती है, तो कमेंट में मुझे ज़रूर बताना कि आपको आपके नियर बाय में स्टोर मिला और वहाँ से आप इजीली जो है mamaearth के प्रोडक्ट खरीद पा रहे हैं जो ऑफलाइन लेना चाहते हैं ना। तो अब ऑफलाइन भी आप ये चीज़ें जो है अपने नियर बाय जहाँ पे भी आप रहते हैं ले सकते हैं। और इसको यूज़ करने के लिए आपको करना ये है, जब आपके बेबी को आप नहला धुला के साफ सुथरा बना दे उसके बाद से आपको अप्लाई करना है। इस तरह से पंप फॉर्म में आता है, मैश क्रिएट बिल्कुल नहीं होता, सबसे अच्छी बात पंप फॉर्म की। तो आपको इस तरह से लोशन लेना है, वाइट कलर में आता है, मिल्की वाइट कलर, स्मेल बहुत अच्छी है। और आपको जैसे आप लोशन लगाते हैं बॉडी लोशन, उसी तरह से आपके बेबी की बॉडी पे लगा देना है। बहुत अच्छे से ऑब्जर्व हो जाता है, ना तो चिपचिपा होता है और ना बहुत ज़्यादा ड्राई होता है, बिल्कुल बहुत अच्छे से। मैं तो सच बताऊँ ना तो मैं भी अप्लाई कर लेती हूँ इसको, जब मैं अपने बेटे आदि को लगाती हूँ तो मैं भी खुद पे अप्लाई कर लेती हूँ। मुझे इसकी धीमी धीमी स्मेल बहुत अच्छी लगती है, बहुत इजीली ऑब्जर्व हो जाता है, स्किन एकदम सॉफ्ट फील होती है इसको लगाने के बाद, एकदम स्मूथ स्किन हो जाती है। और आदि बहुत खुश होता है इसको लगा के। सुबह में नहला धुला के एक बारी लगाती हूँ पूरी बॉडी पे, बस फिर आराम से पूरा दिन उसकी स्किन मॉइस्चर रहती है, ड्राइनेस बिल्कुल भी नहीं आती है और वो बहुत खुश खुशी हो खुशी खुशी इसको लगाता है। अगर आप मेरा बताया हुआ कूपन कोड mom2022 use करते हुए इसको बाय करते हैं mamaearth ऐप से, तो आपको एक्स्ट्रा 20% ऑफ का डिस्काउंट भी मिलेगा। तो आप अपने बच्चे के लिए जो है इसको अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपका छोटू बेबी है तो घर में आप mamaearth का कोको सॉफ्ट बॉडी लोशन ज़रूर अप्लाई करके दें। तो चलिए बढ़ते हैं अपने घरेलू नुस्खे की तरफ। आपको सबसे पहले चाहिए होगा एक खाली कटोरी। आप इस जो हम बनाने वाले हैं, आप इसको फेस मास्क भी बोल सकते हैं, क्रीम भी बोल सकते हैं, फेस जेल भी बोल सकते हैं। आपके फेस पे बहुत बढ़िया वाला जादुई काम करने वाला है। तो सबसे पहले हमको चाहिए होगा एलोवेरा जेल। अब देखिए यहाँ पे आपके पास मार्केट वाला एलोवेरा जेल लिया तो आप घर में पौधा है तो उसका भी पल्प ले सकते हैं, पत्ती काट के जो अंदर होता है ना एलोवेरा का पल्प होता है वो ले लेना, या फिर आप मार्केट वाला एलोवेरा जेल ले ही ले, नहीं है तो ले ले, आपके आसपास में स्टोर में मिल जाएगा। और एलोवेरा जेल जो है फेस के लिए बहुत अच्छा होता है। आज के टाइम में सबको इसके फ़ायदे पता चल चुके हैं। एक सारी चीज़ें जो हैं पीछे छूट जाएंगी, लास्ट तक जो हमारे साथ रहेगा वो रहेगी हमारी हेल्थ, हमारी स्किन, हमारी बॉडी, है ना। तो अपनी स्किन की स्किन का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर स्किन आपकी, चेहरा अगर आपका साफ हो ना तो आपके अंदर कॉन्फिडेंस होता है। लेकिन अगर आपके चेहरे पे स्पॉट्स पड़े हुए हैं, स्किन लूज हो गई है, ऑटोमेटिक आपका जो कॉन्फिडेंस है वो लो रहेगा। आप किसी किसी से मिलेंगे तो आप बहुत शर्मा शर्मा के बड़ा अनकॉन्फिडेंटली बात करेंगे। अगर आप, आप लुक्स आपके अच्छे होंगे तो आप खुल के बात करेंगे। लुक्स मीन्स ये मतलब नहीं है कि बुढ़ापा बुरा है या किसी की एज हो गई है। एक एज पे जाके चेहरा खराब होना या झुर्रियाँ पड़नी वो एक अलग चीज़ है, लेकिन ये कोई बात नहीं है कि 30-35 साल की उम्र में आप 40-50 के लग रहे हो, ये चीज़ गलत हो जाती है। तो कॉन्फिडेंट लो होता है। तो हमको सबसे पहले लेना है एलोवेरा जेल। आपको एक चम्मच के हिसाब से इसमें एलोवेरा जेल ले लेना है, ठीक है। आप इसको फ्रिज में स्टोर ना करेंगे तो भी ये ख़राब नहीं होगा। एक बार बनाइए, कम से कम आठ दस दिन, आठ दस दिन आपका आराम से चलने वाला, ठीक है। अब हम इसमें लेंगे विटामिन ई कैप्सूल, जो कि किसी भी मेडिकल स्टोर में पच्चीस तीस रुपये का ये पूरा पत्ता मिल जाता है। तो एक ही हमने एक चम्मच एलोवेरा जेल में एक विटामिन ई कैप्सूल बहुत रहेगा और विटामिन ई कैप्सूल चेहरे की झुर्रियाँ ख़त्म करता है, रंग को निखारता है, स्किन को ग्लोइंग बनाता है, स्किन को टाइट बनाता है, दाग धब्बे ख़त्म करता है, डार्क सर्कल्स पे काम करता है। बहुत अच्छा ये नुस्खा आपके लिए रहने वाला है। और हाँ, ये आपके चेहरे के काले दाग धब्बे के साथ साथ आपकी आंखों के काले घेरे डार्क सर्कल्स को भी ख़त्म करेगा। मुँह के चारों तरफ किसी को यहाँ यहाँ पे काला सा फेस पड़ जाता है, उसको भी ये साफ करेगा, ठीक है। अब हमको इसको अच्छे से मिक्स करना है और ये मिक्स होने के बाद वाइट कलर का जेल बनके तैयार होगा। अब हमने इसको यूज़ कैसे करना है, आपको इसको डेली रात को सोने से पहले सबसे पहले अपने चेहरे पे फेस वॉश लाजमी ज़रूर से करना है। मेकअप के ऊपर ये नहीं लगाना है, ठीक है, या थोड़े गंदे फेस पे भी बिल्कुल नहीं लगाना है। चेहरा धो के फिर लगाए, मेरे कहने का मतलब ये है। तो इस तरह से ये हमारा जेल बना है। एक किसी कंटेनर में डाल सकते हैं, कांच का कंटेनर है तो बहुत अच्छा है, कांच के डब्बे नहीं है प्लास्टिक की है तो भी डाल लेना। तो वरना आप इस तरह से ही आप ऐसे तो स्टोर नहीं कर पाएंगे क्योंकि जो डस्ट पार्टिकल्स है वो इसमें बैठेंगे, है ना, तो किसी चीज़ में आपको डालना ही पड़ेगा। तो फिर आपने करना क्या है, या आप बिल्कुल ही ज़रा सा भी नहीं बन सकता, कैसे बनाएंगे फिर वो जो आप विटामिन ई कैप्सूल जो खोलेंगे उसको हल्का हल्का लेंगे तो फिर वो खुला पड़ा रहेगा, जगह जगह बिखरेगा निकलेगा, तो बनाना तो पड़ेगा ही एक का तो, तो इतना तो बना ही लेना, एक चम्मच एलोवेरा जेल, एक कैप्सूल और किसी कंटेनर में डाल लेना, ठीक है। जैसे आपकी कोई क्रीम की डब्बी होती है, खाली हो गई है, आप उसको अच्छे से धो के उसमें डाल सकते हैं, ठीक है। तो चेहरा साफ करना है और इस तरह से आपने थोड़ा सा ये जेल लेना है और फेस पे इस तरह से लगाना है। और लगाने के बाद आपको इससे करना है पाँच मिनट, सिर्फ पाँच मिनट तक हल्के हल्के हाथ से मसाज, नीचे से ऊपर की तरफ मसाज करें और ये जो जेल है ना आपके चेहरे को ऐसा निखारेगा, ऐसा आपके फेस पे नूर लाएगा। बस दिन ब दिन लगाते चले जाइए, डेली रात को लगाते चले जाइए और कुछ ही रातों के बाद आपका फेस एकदम साफ हो जाएगा, आपकी दिक्कतें जो हैं वो ख़त्म होने लगेंगी, चेहरे पे ग्लो आने लगेगा। अगर ग्लो नहीं है तो फेस के काले दाग धब्बे ख़त्म होने लगेंगे, चेहरे की झाइयाँ झुर्रियाँ कंट्रोल होती चली जाएगी। इस तरह से हल्के हल्के हाथ से हमेशा नीचे से ऊपर की तरफ इस तरह से आपको मसाज करना है। ये जो डार्क सर्कल एरिया होता है आंखों पे लगा ले, कोई भी इससे साइड इफ़ेक्ट नहीं है कि इससे कोई आपको साइड इफ़ेक्ट होगा, क्योंकि ये चीज़ें तो सबको सूट हो ही जाती है। और जो विटामिन ई कैप्सूल होता है ना, थोड़ा सा वो जो है ऑयली होता है, तो उसको अकेले लगाए तो दिक्कत हो सकती है, हो सकता है पिंपल निकले, लेकिन वो डाइल्यूट हो गया है एलोवेरा जेल के साथ तो कोई दिक्कत नहीं करेगा। ये वाली जो रिंग फिंगर होती है ना आंखों पे, इससे मसाज करना है इस तरह से, ताकि परफेक्ट प्रेशर पड़े, ना ज़्यादा ना कम, ठीक है।
और आईब्रोज़ पे लगा लेना, ये आपकी आईब्रोज़ को भी घनी करेगा, पलकों पे भी लग जाए तो कोई दिक्कत नहीं है, वो भी गहरी होंगी, घनी होंगी, ठीक है। तो इस तरह से आपने कर लेना है। इस घरेलू मास्क बोल सकते हैं, क्रीम बोल सकते हैं, इसका इस्तेमाल और अपने चेहरे को चमका लेना है। तो ये था मेरा आज का बहुत प्यारा सा अच्छा सा वीडियो। अगर आपको अच्छा लगा हो तो आपको क्या करना है, बदले में सिर्फ लाइक करना है। आपको इतनी अच्छी वीडियो दी है तो लाइक तो करके ही जाना है आपने, ठीक है। ज्योति को निराश नहीं करना है, आपके फ्रेंड हूँ ना मैं, तो निराश नहीं करके जाना है। बिल्कुल फ्री है लाइक करना, बस मुझे मोटिवेशन मिलता है अगला वीडियो बनाने में कि हाँ आप लोग पसंद कर रहे हैं, मुझे पता चल जाता है। और मेरे पास काफ़ी कमेंट्स आ रहे कि दीदी हेयर केयर वीडियो भी बनाए बालों के बारे में भी, तो मैं जल्दी ही हेयर केयर वीडियोस भी बनाना स्टार्ट करूँगी। आ, कुछ है कुछ बनाऊँगी, ठीक है, चैनल पे। तो और अगर आपको व्लॉग्स देखना पसंद है तो मेरा व्लॉग चैनल भी है Jyoti Mahalwal vlog, Instagram ID है Jyoti Mahalwal, फॉलो कर लेना। और अगर आपको इसी तरह के वीडियोस देखना पसंद है तो ये वीडियो हम रोज़ अपने चैनल पे डालते हैं, सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन दबा ले, ये वीडियो डेली आपके फ़ोन में पहुंच जाएंगे। तो दोस्तों मैं Jyoti Mahalwal मिलती हूँ आपसे अगले बहुत ही बेहतरीन वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।